Hello and welcome to KG Club online study. आज हम लोग क्या देखने जा रहे हैं, तो जो भी student B A H I H के स्टूडेंट हैं, मतलब B A in history major, मतलब जो हिस्ट्री ऑनर्स से बी ए कर रहे हैं, उस उस सब्जेक्ट्स के, उस कोर्स के सारे सब्जेक्ट्स को हम लोग देखने जा रहे हैं। जिसमें पहला जो बुक है वो है BHIC 101 और ये बुक का टाइटल है एंशिएंट इंडिया। हम लोग इसमें एंशिएंट इंडिया को पढ़ेंगे, तो हम लोग सीरियल वाइज पढ़ेंगे, एंशिएंट फिर मिडाइवल फिर मॉडर्न, और जो आगे आता जाएगा हम लोग कवर करते जाएंगे। घबराना बिल्कुल भी नहीं है। एक मैं इन्फॉर्मेशन दे दूँ, IGNOU की तरफ से जो न्यू सिलेबस लॉन्च किया गया 2020 में किया गया, तो इसमें उन्होंने कहा है कि न्यू कोर्स के हिसाब से स्टूडेंट को प्रत्येक दिन, हाँ डेली पाँच घंटे पढ़ने होंगे, हाँ, और कितने दिनों तक, तो 300 दिनों तक, तब जाकर के ये कोर्स कंप्लीट होगा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इसे शॉर्ट में पढ़ रहे हैं और वही पढ़ रहे हैं जो एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और जो जानने के लिए बहुत ज़-, जानने के लिए तो बहुत ज़्यादा, आ, बुक है। अगर आप नॉलेज के लिए पढ़ रहे हैं तो ढेर बुक है, आप लोग पढ़ें। और यहाँ हम लोग उन सारे सब, आ, चैप्टर्स को शॉर्ट में देखेंगे या मेन पॉइंट को देखेंगे, जैसे आप लोग पढ़ के किसी भी बुक को खुद से पढ़िए आप समझ लेंगे, और जो एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी है वो हम लोग इसमें आराम से पढ़ लेंगे। तो आज जो हम लोग पढ़ेंगे उसमें क्या-क्या पढ़ने के लिए है। सबसे पहले देखिए, कोई भी हिस्ट्री पढ़ेगा, हाँ, यहाँ, यहाँ देखिए आज के यूनिट वन का नाम ही है क्या चैप्टर का, Geographical Regions and sources. तो हिस्ट्री पढ़ने के लिए Geographical रीजन बहुत ज़रूरी है और उसके बाद सोर्सेज बहुत ज़रूरी है, तब तो हम पता कर पाएंगे कि जैसे हड़प्पा था, हाँ, तो वो इंडस रिवर के, अ, बगल में था, इसलिए हम लोग उसे इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं। तो हम लोग जानते हैं अच्छा ये वैली के बगल में था तो एग्रीकल्चर भी होती होगी, ट्रेड भी होता होगा, क्योंकि रिवर के बगल में उन-, उस वक्त, उस वक्त क्या आजकल भी सेटल होना बहुत इम्पॉर्टेंट माना जाता है, क्योंकि वो रिसोर्स से भरपूर होता है। तो इसलिए हड़प्पा उस जगह पे डेवलप कर पाया, हम लोग ये बोल पाते हैं। गंगा वैली के बगल में हम लोग जानते हैं, अगर मौर्य गंगा वैली गंगा नदी के बगल में था तो क्यों, क्यों था, तो गंगा के बगल में ढेर सारे रिसोर्स मिलते थे, ट्रांसपोर्टेशन का साधन मिलता था, इस वजह से उसे राजकाज चलाने में किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा था। ओके, तो इसलिए Geographical Regions बहुत ज़रूरी है। कोई कोई आ जाता है, मानिए कोई हिल पे रहता था तो वो हिली रीजन के रिसोर्स को यूज करता था। तो Geographical Region से हिस्टोरियंस ये पता कर पाते हैं कि वो लोग यहाँ क्यों आए और यहाँ आने से वो लोग किस तरह का रिसोर्स यूज कर रहे होंगे। तो Geographical Region इसलिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है और हम लोगों को जब Geographical Region पता रहेगा तो हम लोग खुद भी रिलेट कर पाएँगे कि जो भी टाइम पढ़ रहे हैं हम लोग हिस्ट्री के, तो उस वक्त के लोग किस तरह से वहाँ रह रहे होंगे, किस तरह से रिसोर्स का यूज़ कर रहे होंगे, एक्सपोर्ट होता होगा या नहीं होता होगा, ट्रेड किस तरह का था। तो ये सारी चीज़ें हम लोग भी खुद से रिलेट कर पाएँगे, इसलिए Geographical Regions बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो है सोर्सेज। सोर्सेज का, सोर्स का ही यूज़ करके हिस्टोरियन क्या करते हैं, वो एक बुक लिखते हैं और जिसे हम लोग पढ़ते हैं और हम लोग पता कर पाते हैं। तो इसलिए सोर्स भी बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए हम लोग इस यूनिट में दो चीज़ पे ही फोकस करने वाले हैं, क्योंकि बस यही दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है Geographical Region और दूसरा है सोर्स। आराम से पढ़ेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर कोई डाउट है तो आप लोग आराम से कमेंट करके हम मेरे से पूछ सकते हैं, हम लोग डिस्कस कर लिया करेंगे। तो आज हम लोग इसमें क्या देखने वाले हैं, पहले आज जो हम लोग देखेंगे वो है Geographical Region के बारे में देखेंगे। Geographical Region में स्पेसिफिक मेजर Geographical यूनिट्स पढ़ने के लिए है, सबको हम पढ़ेंगे। इंडस रिवर के बारे में पढ़ेंगे, गंगा वैली के बारे में पढ़ेंगे, Himalaya peninsula, central India, west west India, हाँ सब कुछ को हम लोग इसमें देख लेंगे। उसके बाद फिर आता है uneven pattern of emergence of historical region. फिर इसे एक बार थोड़ी नज़र डाल लेंगे, नेचर ऑफ रीजन डाल लेंगे। उसके बाद फिर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है, वो है sources of the study of ancient Indian history. उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे sources of ancient Indian history, जिसमें लिटरेरी सोर्स आ जाएगा, आर्कियोलॉजी आ जाएगा और फॉरेन अकाउंट आ जाएगा। ये सारे चीज़ को हम लोग पढ़ेंगे। तो आज हम लोग क्या पढ़ते हैं, Geographical Regions. तो हम लोगों ने जैसा अभी डिस्कस किया कि history without geography is largely incomplete. पूरी तरह से तो नहीं कहेंगे, लेकिन बिना ज्योग्राफी के हिस्ट्री क्या है, अधूरा है। बिना ज्योग्राफी के हिस्ट्री क्या है, अधूरा है, ठीक। और अगर हम ह्यूमन का हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, अगर हम मानव इतिहास पढ़ रहे हैं, तो हमें वातावरण का भी इतिहास पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उस वक्त के वातावरण के हिसाब से ही लोग रह रहे थे। मानिए अगर पृथ्वी जब आइस एज चल रहा था, ठीक, जब हम लोग आगे पढ़ेंगे हर एक चीज़ को पढ़ेंगे, तो जब आइस एज चल रहा था उस वक्त मानव तो नहीं होंगे, तो उस वक्त का वातावरण कैसा था, बहुत ठंडा था।
ठीक, कभी बहुत ज़्यादा गर्मी आई, उस वक्त भी मानव नहीं रह रहे होंगे, तो उस वक्त का वातावरण बहुत गर्म था। तो वातावरण, एनवायरनमेंट जो है वो ह्यूमन हिस्ट्री को क्या करता है, रिलेट करता है। जैसा वातावरण होगा वैसा इतिहास हम लोगों को देखने को मिलेगा। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप लोग ध्यान में रखेंगे। ठीक, अब हम लोग पढ़ते हैं geographical region, which is most important. अगर इसे आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि अगर हम लोग इसे अच्छे से समझ जाते हैं तो काम, चीज़ें आसान हो जाएंगी हम लोगों के लिए। ठीक, एग्जाम में आप लोगों को लिखने में ज़्यादा पॉइंट मिल पाएगा, जो बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले क्या है मेन पर्पस इसे पढ़ने का, तो वो है यहाँ कह रहा है visible difference in topography of the different part of India. तो हमारे सबसे पहले हम ये जानें कि हमारा इंडिया जो है, ठीक, ये बाकी देशों से अलग है, क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग रीजन में अलग-अलग टोपोग्राफी देखा जाता है कि अलग-अलग टोपोग्राफी की वजह से अलग-अलग कल्चर डेवलप हुए हैं। जैसे हम लोगों ने पढ़ा कि Geographical रीजन पढ़ना बहुत ज़रूरी है, तब वहाँ के कल्चर के बारे में पता चलेगा, वहाँ के रिसोर्स के बारे में पता चलेगा। तो हमारा इंडिया खुद एक ऐसा देश है जिसका टोपोग्राफी, हम्म, जिसका भू क्षेत्र जिसको कहेंगे भू क्षेत्र, वो अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग है। अगर हम नॉर्थ में आएंगे तो अलग है, हिमालय है। साउथ में चले गए तो आ, पे, पेनिनसुला रीजन हो गया, वहाँ पे आपको दो दोनों साइड से समुद्र का तट मिलेगा, कोस्टल लाइन मिलेगा। बीच में आ गए हम सेंट्रल इंडिया, वहाँ पे विंध्याचल मिलेगा, अरावली रेंज मिलेगा। फिर दक्कन आ, आ गए महाराष्ट्र और कर्नाटक वाले क्षेत्र में, तो उस एरिया में पठार देखने को हम लोगों को मिलता है, जहाँ पे ब्लैक सॉइल होता है। तो हर डिफरेंट डिफरेंट रीजन में डिफरेंट डिफरेंट टोपोग्राफी है और डिफरेंट डिफरेंट टोपोग्राफी के वजह से अलग अलग कल्चर डेवलप हुए हैं। इसे हम लोग ध्यान से रखेंगे। तो उसी में आज हम लोग पढ़ेंगे बेसिक फिजियोग्राफिक डिवीजन, जिसमें हिमालयन अपलैंड पढ़ेंगे। हिमालयन अपलैंड में से जुड़े फिर बाकी की चीज़ें जो नीचे हम लोग सब आराम से डिटेल से पढ़ेंगे। फिर इंडो गंगेटिक प्लेन को पढ़ेंगे और फिर पेनिनसुला इंडिया को पढ़ेंगे। सबसे पहले आप इन तीनों फिजिकल डिवीज़न को मैप पे देख लीजिए। अगर मैं एक मैप हल्का सा ड्रॉ कर ड्रॉ कर लूँ तो आप लोगों को मैं बताने में मुझे बताना आसान रहेगा। जैसे मैं इंडिया का एक मैप बना लेता हूँ।
मानिए ये इंडिया है, तो इसमें हम लोग देख लेते हैं क्या क्या है। सबसे पहले हिमालयन अपलैंड कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। तो ये जो पूरा एरिया है, ये जो पूरा एरिया है, ये क्या है, हिमालयन अपलैंड का एरिया है। ये पूरे एरिया में हिमालय है, ठीक। ये एरिया आप लोग ध्यान दे देंगे, जब भी हिमालय टर्म आए तो बस इस एरिया को, जितने एरिया में हमने शेड शेडो किया है, मानिए वो पूरा एरिया क्या है, सॉरी, ठीक, मानिए वो पूरा एरिया है आपको हिमालय। चलिए हिमालय अपलैंड आप लोगों ने देख लिया कि कहाँ से कहाँ तक है, ठीक। ज़्यादा डीप में नहीं जाना है कि हिमालय ग्रेटर लेजर शिवालिक को कुछ नहीं जाना है, जितना हिस्ट्री में हम लोगों को पढ़ना है बस उतना जानना है, ज्योग्राफी हम लोग कवर नहीं कर रहे हैं। चलिए उसके बाद क्या है, इंडो गंगेटिक प्लेन पढ़ना है। इंडो गंगेटिक प्लेन हिमालय से नीचे जब हम आएंगे तो ये एरिया हो जाएगा इंडो गंगेटिक प्लेन का। ये गंगेटिक वाला एरिया हो गया, ये इंडस वाला एरिया हो गया, तो मैं इसे दूसरे कलर से शेडो कर देता हूँ, ठीक है। तो ये, ये जो एरिया हो गया, ये, ये पूरा इंडो गंगेटिक एरिया हो गया। ध्यान देंगे क्योंकि यहाँ गंगा का भी बेसिन है और यहाँ पे इंडस का भी बेसिन है, तो ये सब इंडो गंगेटिक प्लेन हो गया। और याद रखेंगे क्योंकि हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो हम तो इंडिया को हम पूरे लेंगे, ठीक है। ये सारे एरिया को भी हम लोग लेंगे जो हम लोगों को पढ़ने के लिए है आगे, ठीक है। ये पूरे एरिया को हम लोग लेने लेंगे, ये नहीं समझना है कि हमारा इंडिया बस यहीं तक है तो यहीं छोड़ देना है, हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, ठीक। उसके बाद आ जाता है हमारा कौन सा, पेनिनसुला इंडिया। पेनिनसुला इंडिया फिर हो गया आपको ये, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हैं ये पेनिनसुला इंडिया हो गया। पेनिनसुला का मतलब क्या होता है, जिस लैंड का, जिस भूभाग का तीन भाग पानी, तीन भाग जो रीजन है वो पानी से भरा हुआ है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पेनिनसुला इंडिया। बस यही है वो पेनिनसुला इंडिया। जब भी मैं पेनिनसुला इंडिया बोलूँ तो आप लोग ये एरिया, ये रीजन अच्छे से देख लेंगे। हिमालयन कहूँ तो ये रीजन अच्छे से देख लेंगे, और जब इंडो गंगेटिक प्लेन कहूँ तो ये रीजन अच्छे से पढ़ देख लेंगे। उसके बाद कुछ एरिया यहाँ पे आता है जहाँ पे आपको नर्मदा, तापी ये सब बहती है, विंध्याचल रेंज है, ठीक है, अराव-, अरावली रेंज यहाँ हो गया। ये सारी चीज़ हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी मेजर तीन चीज़, एक आपको हो गया कौन सा, हिमालयन रीजन, ये देख लेना है, इंडो गंगेटिक रीजन ये देख लेना है, और पेनिनसुला इंडिया ये देख लेना है। आगे जैसे जैसे आएगा हम लोग मैप पे रिलेट करते चले जाएंगे सबको, ठीक।
चलिए अब आगे चलते हैं। तो क्या कह रहा है हिमालय के बारे में पढ़े तो Himalayas are the youngest fold mountain on the earth. Himalaya क्या है? हिमालय हम लोग जान रहे हैं बहुत पुराना है, नहीं, हिमालय जितने भी पहाड़ हैं इंडिया में वो उसमें सबसे नया है, ठीक। इसको ध्यान में रखना है कि जितने भी पहाड़ हम लोग पढ़ रहे हैं हिमालय उसमें सबसे नया है, यंगेस्ट है, ठीक। और फोल्ड माउंटेन है, फोल्ड माउंटेन का मतलब है कि हिमालय कुछ इस तरीके से है और ये क्या है, फोल्ड माउंटेन है, तो यंग है, ठीक है, और फोल्ड है, तो Himalaya young and fold mountain है। इसको आप लोग, अ, ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखें तो हिमालय पे जो बर्फ है, जो ग्लेशियर हिमालय पर है, ठीक, ये हम लोगों ने देखा, ये जो रीजन है, मैं इसे थोड़ा इरेज कर देता हूँ, आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे कि ये जो रीजन है हिमालय का, ठीक है, ये जो रीजन है हिमालय का, इस एरिया में क्या होता होगा पहले, आ, क्या रहता है, बर्फ़ रहता है, और वो बर्फ़ का पानी जब मेल्ट होता है तो वो हाईलैंड से लोलैंड की तरफ आएगा और वो इस तरह से नीचे आता है। तो जब नीचे आता है, ढेर सारे ट्रिब्यूटरीज मिलके एक रिवर बनाते हैं, हम लोग जानते हैं ढेर सारे शाखा, नदी की शाखा मिलके एक मेजर नदी, मुख्य नदी का निर्माण करती है, और फिर वही नदी जो हिमालय से बहती है उसमें से इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट रिवर कौन सा है, इंडस है, गंगा है और क्या है, ब्रह्मपुत्रा है। ये तीन रिवर्स हिमालय से निकलती है, जो कि पेरेनियल रिवर है, जो हमेशा सालों साल चल, बहती रहती है। तो इसे आप लोग ध्यान में रखेंगे। जो मुख्य नदी, मेन रिवर जो हिमालय से निकलती है वो है इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्रा। बस इतना ही जानना, ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लोग देखते हैं इंडस प्लेन को। इंडस प्लेन की जब हम लोग बात करें, ठीक, इंडस प्लेन, इंडस वाला एरिया कौन सा था उसे आप लोग यहाँ रिलेट करिए। ये वाला जो एरिया है वो इंडस का एरिया है। ये वाला एरिया क्या है, इंडस का एरिया है। ये वाला एरिया किसका है, इंडस का एरिया है। इतना ध्यान रखेंगे। तो जो इंडस प्लेन है, यहाँ क्या कह रहा है, the Indus plain saw the evolution of first civilization. और इंडस प्लेन में ही पहला सिविलाइजेशन हम लोगों को देखने को मिलता है, और वो आप लोगों को पता होगा कि क्या है, वो है इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिसे हम लोग हड़प्पा सिविलाइजेशन के नाम से भी जानते हैं। ये सबसे पहला सिविलाइजेशन पनपा, और वो कहाँ पनपा, तो वो इंडस रिवर पे पनपा। इसलिए इंडस प्लेन की हिस्ट्री में हमें इसको देखना पड़ेगा। और ये ऐसा वैसा कोई लाइफ यहाँ पे नहीं पनपा था, काफ़ी मॉडर्न था, हाँ, अर्बन लाइफ था। जब भी पूछे हड़प्पा का लाइफ, हड़प्पा का जो ज़िंदगी था, वहाँ के लोग के, का लाइफ स्टाइल किस तरह का था, तो वो अर्बन था। वो क्या था, शहरी था, अर्बन था, ठीक।
उसके बाद क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे अच्छे से अर्बन लाइफ पनपा, सोसाइटी, इकोनॉमी सब कुछ अच्छे तरीके से संयोजित तरीके से हमें यहाँ पे मिलता है, ठीक। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्या, नॉर्दर्न प्लेन को देख लेते हैं। नॉर्दर्न प्लेन, अभी हम लोगों ने इंडस प्लेन को देखा, उसके बाद नॉर्दर्न प्लेन को देखते हैं। नॉर्दर्न प्लेन में आप लोगों को आ जाएगा कौन सा रीजन, मैं यहाँ आपको दिखा देता हूँ। ये सब नॉर्दर्न प्लेन है, जो एरिया प्लेन है वही क्या है, नॉर्दर्न प्लेन है। मैं एक काम करता हूँ, फिर से मैप ड्रॉ करता हूँ, ओके, ठीक है। ये वाला, ये वाला रीजन हम लोग देख रहे हैं और इसमें हम लोगों ने अभी पढ़ा कि ये हिमालय, हिमालयन रीजन था और यहाँ पे आ, क्या है, यहाँ पे इंडस प्लेन है और ये यहाँ पे हमारा गंगा प्लेन है, ठीक है। यहाँ से गंगा ऐसे गुजरती है, ठीक, यहीं पे कुछ इस तरह से यमुना मिलती है। तो क्योंकि यहाँ पे इंडस रिवर है, यहाँ पे गंगा का प्लेन है और यहाँ से कुछ इस तरीके से ब्रह्मपुत्रा आती है, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा रिवर यहाँ कुछ इस तरीके से आती है, इसे भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। तो ये इंडस, इंडा, इन इंडस मतलब सिंधु और गंगा, ये दोनों का जो पानी मिलकर के जो लैंड बनाता है, प्लेन बनाता है, उसको हम लोग नॉर्दर्न प्लेन कहते हैं, ठीक है। उत्तरी प्लेन एरिया इसको हम लोग कहेंगे, ठीक है। तो इसे आप लोग ध्यान में रखेंगे, बस इतना ही यहाँ जानना है। उसके बाद क्या पढ़ने के लिए है, सेंट्रल इंडिया, ठीक। हम लोगों ने सेंट्रल इंडिया नहीं देखा था, यहाँ पे कुछ इस तरीके से है सेंट्रल इंडिया। ये जो आप लोग रीजन देख रहे हैं, ये वाला, ये सेंट्रल इंडिया पड़ जाता है, ठीक। यहाँ पे क्या-क्या मिलेगा, यहाँ पे अरावली रेंज मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको नर्मदा रिवर बहती है, यहाँ से, यहाँ से तापी रिवर बहती है, यहाँ पे विंध्याचल रेंज मिलेगा, ठीक है। कुछ सतपुड़ा रेंज मिलेगा। ये सारी चीज़ें हमें इस जगह मिलती है और इसे हम लोग बोलते हैं सेंट्रल इंडिया। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। सेंट्रल इंडिया जब भी आए बुक में, इस एरिया को आप लोग फोकस कर लेंगे। हो सके तो मैप में आप लोग भी बना बना के रिलेट करते जाइए। चलिए सेंट्रल इंडिया में, और हमने सेंट्रल इंडिया देखा, अरावली हिल देखी। उसके बाद हम लोग यहाँ पे एक और टर्म आएगा आप लोगों को पढ़ने के लिए, वो है छोटा नागपुर प्लेटियो। वो आप लोग यहाँ देख लीजिए, इस जगह पे, यहाँ इस जगह पे आप लोग देख लीजिए। हम लोगों ने सेंट्रल इंडिया देखा, अरावली हिल देखा, और फिर हम लोग अब देख रहे हैं क्या, छोटा नागपुर प्लेटियो। तो छोटा नागपुर प्लेटियो कहाँ है, अभी बुक के फॉन्ट पे मत जाइए, मैं जो मैप पे शो कर रहा हूँ बस उसको, उसे देखने की कोशिश करिए। इसे आप लोग अच्छे से अगर देख लेते हैं तो खुद से भी बुक पढ़िएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप इस चैप्टर की सारी चीज़ें समझ लेंगे। तो यहाँ पे छोटा नागपुर प्लेटियो आप लोगों को मिलेगा।
ये एरिया छोटा नागपुर प्लेट्यू का है, ये एरिया अरावली का है, ये एरिया विंध्याचल का है, सतपुड़ा का, ढेर सारा रेंज यहाँ पे आता है। यहाँ से नर्मदा निकलती है, ताप्ती निकलती है, ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ, हम लोग यहाँ पे देख चुके हैं। ठीक, तो इतना ध्यान रखिएगा कि ये जो एरिया है ये, ये, ये छोटा नागपुर प्लेट्यू है। ओके, उसके बाद क्या पढ़ने के लिए आगे आता है हम लोगों को, सतपुड़ा रेंज। ठीक, हम लोगों ने सतपुड़ा रेंज भी देख लिया। तो यहाँ पे जैसे ये हम लोगों ने इसे विंध्य, विंध्या रेंज हम लोगों ने यहाँ पे देखा था, विंध्य, और यहाँ पे फिर क्या आ जाता है, सतपुड़ा रेंज आ जाता है। इसे भी आप लोग याद रखेंगे। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं विंध्या, और ये क्या है, सतपुड़ा, ये वाला एरिया। ओके, ये विंध्या, और बीच से निकलती है, यहाँ से नर्मदा निकलती है और यहाँ से ताप्ती निकल, तापी रिवर जो है वो निकलती है। इसे भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। तो विंध्या जब भी आए तो ये एरिया, विंध्या जब भी आए तो ये एरिया, सतपुड़ा जब भी आए तो ये एरिया आप लोगों को रिलेट करके चलना है। चलिए, हम लोगों ने नौ हिमालयन, हिमालयन रेंज देखा। आगे और हिमालय का जो भी है, सेगमेंटेशन हम लोग देख लेंगे। हम लोगों ने नॉर्दर्न प्लेन को देख लिया कि नॉर्दर्न प्लेन कैसा है। आप लोग ध्यान में रखिए, नॉर्दर्न प्लेन आया, अच्छा ये वाला एरिया है, हिमालय आया तो अच्छा ये वाला एरिया है। और हम लोग सेंट्रल इंडिया भी हम लोगों ने देखा कि सेंट्रल इंडिया मतलब अच्छा ये वाला एरिया है जहाँ पे थोड़ा सा अरावली आ जाएगा, विंध्य आ जाएगा, सतपुड़ा आ जाएगा, जहाँ से नर्मदा निकलती है, तापी रिवर निकलती है, वो सब चीज़ को हम लोग क्या कह देंगे, सेंट्रल इंडिया कह देंगे। अब हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं आ, किसको, तो पेनिनसुला इंडिया को देख लेते हैं। पेनिनसुला इंडिया में चार मेजर रिवर्स हैं और वो है कौन सी, महानदी है, गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है। ये कहाँ कहाँ है हम लोग देखते हैं, क्योंकि आगे जरूरी आएगा जब हम लोग इतिहास को पढ़ेंगे। ओके, तो ये सब मिलके एक न्यूक्लियर एरिया बनाता है जहाँ पे कल्चरल ग्रोथ होता है। हम लोगों ने कहा कि जैसा टोपोग्राफी है उस टोपोग्राफी के हिसाब से वहाँ पे कल्चर और सोसाइटी पैदा होगा और उस तरीके से वो वहाँ, वहाँ का समाज डेवलप होगा। ठीक, तो हम लोग अब पेनिनसुला इंडिया को एक नज़र डाल लेते हैं। ठीक, जैसे फिर से मैं एक मैप बनाता हूँ, आप लोग देखिए।
ठीक, जैसे ये इंडिया है, तो इस इंडिया में अब हम लोग क्या देखेंगे, पेनिनसुला रीजन को देखेंगे। आप लोग खुद सोचिए कि इसमें से पेनिनसुला रीजन कौन सा होगा। हाँ, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो ये है पेनिनसुला रीजन, ठीक, पेनिनसुला रीजन ये है। और इसमें हम लोग अब कुछ रिवर्स को डिनोट करें। हम लोगों ने गंगा देख लिया, गंगा कहाँ है हमेशा ध्यान रखना है, गंगा यहाँ है। ओह शिट, इरेज हो गया, एक सेकेंड। तो यहाँ पे आ जाएगा कौन कौन सा रिवर, एक महानदी, यहाँ से देखिए यहाँ से महानदी आती है, ठीक है। चलिए और हम लोग देख लेते हैं, गोदावरी देख लेते हैं। ये एरिया गोदावरी का है, ये एरिया कृष्णा का है, ठीक है, ये एरिया कावेरी का है। तो ये जो पेरेनियल रिवर है, ठीक, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, ये सारे पेनिनसुला इंडिया का रिवर है। इसे आप लोग ध्यान में रखेंगे, ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखेंगे। ये है, फिर से मैं बोल देता हूँ, गोदावरी, महानदी, कृष्ण, सॉरी महानदी, ये हो गया महानदी, ये हो गया गोदावरी, ये है कृष्णा और ये है कावेरी। महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। मैंने कितनी बार कह दिया, आप लोगों को ध्यान में आ जाना चाहिए। चलिए, तो ये सारे रीजन में जो सभ्यता पनपी उसका अपना एक सोसाइटी था, अपना कल्चर था, ठीक। हम लोगों ने फिर आगे देखने के लिए हम लोगों ने नर्मदा देखा, तापी, तापी रिवर हम लोगों ने देखा, डेक्कन प्लेट्यू हम लोगों ने विंध्य रीजन देख लिया, ठीक है। यहाँ पे ये सारा एरिया कौन सा था, विंध्य रीजन का था। ये सारा एरिया किसका था, आ, विंध्य रीजन का था। यही एरिया में दक्कन पनपा है, यहाँ पे दक्कन। और यहाँ का सॉइल कैसा है, यहाँ का सॉइल है ब्लैक, ठीक है, काली मिट्टी मिलती है यहाँ, और यहाँ कम इरिगेशन की ज़रूरत होती है, ठीक। और यहाँ पे कॉटन, हम्म, कपास की खेती बहुत ज़्यादा होती है। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे कहाँ से, तो दक्कन रीजन से, ठीक। यहाँ पे कपास की खेती ज़्यादा होती है। ऑयल सीड मिलता है, ठीक है, ते, जैसे, जैसे तेल निकाला जाता है वो सारे सीड्स यहाँ पे मिलते हैं। चलिए, हम लोगों ने क्या-क्या कवर किया अब थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो हम लोगों ने कवर किया हिमालयन, हिमालय का कौन सा एरिया है हम लोगों ने देखा, इंडो गंगेटिक रीजन हम लोगों ने देखा, सेंट्रल इंडिया हम लोगों ने देखा, पेनिनसुला इंडिया हम लोगों ने देखा। हिमालयन में हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है, कौन कौन सा है। इंड, यहाँ पे इंडस था, यहाँ पे गंगा प्लेन था, सेंट्रल इंडिया में दक्कन रीजन जिसको हम कहते हैं वो था, ब्लैक सॉइल यहाँ पाया जाता है।
विंध्य पहाड़ी यहाँ मिलेगी, सतपुड़ा का पहाड़ यहाँ मिलेगा, ठीक, नर्मदा और तापी रिवर यहाँ से गुजरेगा। हम लोगों ने फिर पेनिनसुला रीजन को देखा, यहाँ से हम लोगों ने देखा महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, चार नदी हम लोगों ने देखा। ये सब हम लोग अभी देख चुके हैं, मतलब इंडिया का लगभग जितना भी टोपोग्राफी है हम लोग कवर कर चुके हैं। अब थोड़ा स्पेसिफिक पे जाते हैं, चलिए आगे देखते हैं क्या पढ़ने के लिए, जल्दी जल्दी निपटा लेते हैं। ओके, तो अगर मैं इन शॉर्ट कहूँ, भले ही वीडियो पहला वीडियो था लंबा हो गया समझाने में, तो अभी हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ एक हल्का सा ओवरव्यू लिया कि कहाँ क्या है, ठीक है, कहाँ हिमालय है, कहाँ नॉर्दर्न प्लेन है, ठीक, कहाँ पे पेनिनसुला है और कहाँ पे सेंट्रल इंडिया है। अभी हम लोगों ने सिर्फ इतना ही देखा। आगे जो हम लोग अभी पढ़ेंगे उसमें हिमालय को अच्छे से देखेंगे, इंडस प्लेन को अच्छे से पढ़ेंगे, गंगा प्लेन को अच्छे से पढ़ेंगे, सेंट्रल इंडिया और पेनिनसुला इंडिया सबको अच्छे से पढ़ेंगे। आराम से पढ़िए, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस ये चैप्टर अगर थोड़ा सा समझ लेते हैं तो समझिए चीज़ें आसान हो जाएंगे, इसलिए मैं रिपीट कर रहा हूँ, बाकी कोई रीज़न नहीं है इसका। तो आगे क्या पढ़ने के लिए है, स्पेसिफिक मेजर Geographical यूनिट में हम लोग देखते हैं the Himalayas and western frontier. ठीक, एक हिमालय पढ़ना है, दूसरा वेस्टर्न फ्रंटियर पढ़ना है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि हिमालय का रीजन कौन सा है। आप लोग को समझ जाना चाहिए कि हिमालय का रीजन कौन सा है, ठीक, इसलिए मैं बार-बार मैप बनाता हूँ ताकि आप लोगों को सही से पता चल सके। ठीक, तो ये रीजन हिमालय का है और ये इसका वेस्टर्न फ्रंटियर होगा, क्योंकि हम लोग बोल रहे हैं कि हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो इंडिया को अपने तक सीमित नहीं रखना है, यहाँ तक ले जाना है। तो इसका वेस्टर्न फ्रंटियर ये हो जाएगा और हिमालयन रीजन ये हो जाएगा। अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, तो अभी हम लोग इस एरिया को पढ़ रहे हैं। ओके, तो जब हम हिमालय पढ़ रहे हैं, हिमालय को तीन भागों में बांटा गया है। ठीक, मानिए अगर ये हिमालय है, अगर ये हिमालय है तो इसको तीन भागों में बांट दिया गया है। ठीक, पहला आपको हो जाएगा ईस्टर्न हिमालय, ये वो ये वाला एरिया ईस्टर्न हिमालय, फिर हो जाएगा आपको सेंट्रल हिमालय, ठीक, और आपका वेस्टर्न हिमालय के साथ साथ आप वेस्टर्न फ्रंटियर कह सकते हैं इसको। ठीक, वेस्टर्न वेस्ट साइड में जो हिमालय है उसको आप लोग वेस्टर्न फ्रंटियर भी कह सकते हैं। कुछ इस तरीके से अगर मैं मैप बनाऊँ तो ये मानिए हिमालय है, ये मानिए हिमालय है, ये ठीक है, ये वेस्टर्न पार्ट है हिमालय का जिसको हम लोग वेस्टर्न फ्रंटियर बोल देते हैं। ये ईस्टर्न पार्ट है हिमालय का जिसको हम ईस्टर्न हिमालय बोल देते हैं, और बीच का जो ये पार्ट है ये सेंट्रल हिमालय है। ठीक, अभी हम लोग इन तीनों चीज़ों को पढ़ने जा रहे हैं। बस इतना ही आपको ध्यान में रखना है, आगे बुक में क्या लिखा है बस कुछ भी नहीं है, बस अभी मैंने जो मैप में पढ़ाया बस इतना ही पढ़ना है। कौन सा एरिया कहाँ है आप समझ गए, बस थोड़ा सा नाम है उस जगह का देख लेते हैं। ओके, तो अब हम लोग देखते हैं ईस्टर्न हिमालय। ईस्टर्न हिमालय अगर मैं मैप पे लॉकेट करूँ जैसा हम लोगों ने बता रखा है, तो ये वाला जो एरिया हो जाएगा, ये वाला एरिया क्या हो जाएगा, ईस्टर्न हिमालय हो जाएगा। ठीक, ये वाला एरिया क्या हो जाएगा, ईस्टर्न हिमालय हो जाएगा। क्या है ईस्टर्न हिमालय में? The eastern Himalaya runs to the east of Brahmaputra. Brahmaputra के पूरब जो भी एरिया है वो ईस्टर्न हिमालय है। तो मैंने आपसे कहा था कि ये जो एरिया है ये ऐसे करके ब्रह्मपुत्रा आती है, ठीक है, ये रेड कलर में ऐसे ब्रह्मपुत्रा आती है। तो इंडिया में, इंडिया में ब्रह्मपुत्रा से जो ईस्ट का रीजन है वो ईस्टर्न हिमालय है, इतना ध्यान में रखना है। और चलिए आगे क्या पॉइंट है, आगे कुछ भी नहीं है, ये बाकी असम से लेकर के साउथ चाइना तक का जो एरिया है वो ईस्टर्न हिमालय में आ जाता है, इसमें ज़्यादा सोचना है नहीं। चलिए बस लोकेशन देखना है। दूसरा है central Himalayan region extending from Bhutan to Chitral. ठीक, यहाँ पे क्या कह रहा है, central Himalayan region extending from Bhutan to Chitral. अब ये एरिया हो जाएगा भूटान, ये वाला एरिया यहाँ पे, ये वाला एरिया यहाँ हो जाएगा भूटान, ये देख रहे ये एरिया, ये भूटान हो गया। भूटान से लेकर के ये पाकिस्तान में एक जगह है जहाँ चित्राल है, तो ये एरिया चित्राल का हो जाएगा। तो ये हो जाएगा सेंट्रल, सेंट्रल हिमालय। जैसा हमने आपसे कहा था ना अभी कि ये मानिए अगर हिमालय है तो ये ईस्टर्न हिमालय, यहाँ से यहाँ तक सेंट्रल हिमालय और ये वेस्टर्न फ्रंटियर या वेस्टर्न हिमालय हमने आपसे कहा था। तो यहाँ से यहाँ तक का जो भी एरिया आएगा वो क्या आ जाएगा, वो हो जाएगा ईस्टर्न सेंट्रल हिमालय का। सेंट्रल हिमालय भूटान से लेकर के कहाँ तक है, चित्राल तक है। चित्राल कहाँ है, तो पाकिस्तान में एक जगह है, शायद खैबर, खैबर पास है, उस जगह पर है ऐसा कुछ। ठीक, तो हम लोगों ने सेंट्रल हिमालयन रीजन को देख लिया। आगे चलिए देखते हैं क्या है। आगे आ जाएगा फिर narrow Hindu Kush range. Hindu Kush range आपसे हमने अभी कहा था, देखिए इस एरिया में हिंदू कुश रेंज, मैं यहाँ पहले अंडरलाइन कर देता हूँ किस जगह है, ये है नैरो हिंदू कुश रेंज। ठीक, अब हम लोग नैरो हिंदू कुश रेंज देखेंगे। अब आप समझिए ये किस हिमालयन रेंज में होगा। हम लोगों ने ईस्टर्न हिमालय पढ़ा, हम लोगों ने सेंट्रल हिमालय पढ़ा, अब हम लोग वेस्टर्न हिमालय पढ़ रहे हैं, जिसको वेस्टर्न फ्रंटियर के नाम से भी हम लोग जानेंगे। वहाँ पे आ जाता है हिंदू कुश। हिंदू कुश कहाँ जाएगा, वेस्टर्न फ्रंटियर में आ जाएगा। तो ये जो एरिया आप देख रहे हैं हिमालय का, ये वाला एरिया, ये हिंदू कुश है, ये हिंदू कुश है। और ये देखिए हिमालय कुछ इस तरीके से ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके इधर नीचे तक थोड़ा थोड़ा आया हुआ है। ओके, इसको खैर हम लोग उतना हिमालयन पार्ट तो नहीं कहेंगे, लेकिन ये सब ज्योग्राफी का टर्म है, उतना नहीं जानना है, बस जानना है हिंदू कुश यहाँ है और कुछ इस तरीके से पहाड़ नीचे की तरफ आई हुई है और यहाँ पे कुछ पास है, जिस पास से जो भी आए इन्वेडर, जो भी बाहर से आए, वो सब इसी, ये सारे, इन सारे पासों से आया है। ये जो दर्रा दिख रहा है, पास को हम लोग दर्रा कहते हैं। ये दर्रा हो गया, ठीक है, एक ये दर्रा हो गया, ये सब दर्रा से ही बाहरी लोग इंडिया में प्रवेश करते थे, चाहे हुन हो, कुषाण हो, जो भी आए, इंडो ग्रीक, सब इधर से ही आए हुए हैं। ओके, तो हम लोग पढ़ रहे हैं क्या अभी हिंदू कुश वाला रीजन पढ़ रहे हैं, मैप में हम लोगों ने देख लिया। तो हिंदू कुश रीजन में क्या कह रहा है, extended extend south western south westward from Himalayan deep. Himalayan deep जो है, जहाँ पे हम लोगों ने हिंदू कुश को देखा, वहाँ से वो साउथ वेस्ट की तरफ आ रहा है। ये जो हिमालय है ये यहाँ से साउथ वेस्ट की तरफ ऐसे आ रहा है, तो वहीं पे क्या है, हिंदू कुश है। चलिए ये भी आप लोगों ने समझ लिया होगा। अगर कोई डाउट है कमेंट करिए, मैं सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। ठीक, हम लोगों ने देखा। अब हम लोग देखते हैं कि खैबर पास जो है and other passes of and the Kabul river link it with the Indus plain. तो इस एरिया में आपको खैबर पास दिख जाएगा, जहाँ मेन टर्म है बस उसे देखना है। Kabul river link, Indus plain, ये सब इस एरिया में आता है। कौन से एरिया में? जो हिमालय साउथ की तरफ आती है, इस एरिया में आता है। आप लोग अब अच्छे तरीके से समझ गए होंगे I think कि इंडस प्लेन जिस जगह है वहाँ हिमालय किस तरह से, किस कौन कौन सा पास उस एरिया में है, वो सब आप अच्छे से समझ गए होंगे। ज़्यादा बोलने की फिर क्या ज़रूरत। ठीक, उसके बाद आगे पढ़ने के लिए क्या है, कुछ पास है। देखिए गोमल पास है, बोलन पास है, खैबर पास है। इसे आप लोग देख लें तो ये आपको हो जाएगा गोमल पास, बोलन पास और खैबर पास। ठीक, ये सारा पास यहाँ से आता है। इतना ये जब भी पास आए गोमल, बोलन, खैबर, बस ये इमेज करना है कि अच्छा इस एरिया में वो सारा पास है। ठीक, इंडिया के वेस्टर्न फ्रंटियर में, हिमालय के वेस्टर्न पार्ट में। चलिए ये भी हो गया। अब आगे क्या पढ़ने के लिए है, the Greek Shaka Kushan and Hun, the Greek Shaka Kushan and Hun and other made their entry into India through these routes. हमने आपसे कहा था जो भी बाहरी व्यक्ति, जो भी बाहरी आक्रमणकारी कोई भी आए हुए हैं वो इस एरिया से आए हैं। कौन से एरिया से आए हैं अब आप लोग अच्छे से बता देंगे, खुद से बताइए कौन से एरिया से आए हैं। तो इस एरिया से आए हैं, इस एरिया से, इस एरिया से, इस एरिया से ही आए हैं, चाहे वो ग्रीक हो, शक हो, कुषाण हो, हुन हो, ये सब के बारे में इस चैप्टर में आगे पढ़ने के लिए होगा, टेंशन नहीं लेना, हर एक चीज़ को हम, ये सबको हम पढ़ेंगे आगे। ठीक, आगे अब क्या पढ़ने के लिए है, यहाँ कुछ मैप है, इसमें अगर आप लोग देखें तो ये रेनफॉल की बात कही गई है, जहाँ पे 200 से ऊपर रेनफॉल हो रही है उस वो कुछ ये रीजन, ये सब रीजन में 200 से ऊपर रेनफॉल हो रही है सेंटीमीटर से। ठीक, कुछ एरिया है जहाँ 100 से 200 की बारिश हो रही है, तो ये सारे एरिया, ये सब 100 से 200 की बारिश यहाँ होती है। कुछ एरिया है जहाँ 60 से 100 बारिश होती है, तो ये एरिया में 60 से 100 सेंटीमीटर की बारिश होती है। ये लोग आप लोग खुद से भी यहाँ पे दिया हुआ है इंडेक्स में, और यहाँ रिलेट करके आप लोग देख लेंगे। यहाँ फॉरेस्ट टाइप है, फॉरेस्ट टाइप में भी आप लोग अच्छे से पढ़ लेंगे। यहाँ पे इंडेक्स दिया हुआ है कि फॉरेस्ट, यहाँ पे मार्किंग किया हुआ है कि फॉरेस्ट रीजन में शेडो किया गया है, और वो शेडो जिस जिस जगह पे है बस वहाँ वहाँ उस तरह का फॉरेस्ट है। जैसे एवरग्रीन फॉरेस्ट देखिए, एवरग्रीन फॉरेस्ट कहाँ है, तो यहाँ पे जहाँ ज़्यादा बारिश होगी वहाँ पे एवरग्रीन फॉरेस्ट आएगा, क्योंकि वहाँ की पत्तियाँ एक साथ पत्ते अपना शेड नहीं करती है, तो एवरग्रीन फॉरेस्ट हो जाएगा। उसी तरीके से ट्रॉपिकल सवाना आ जाएगा, ड्राई फॉरेस्ट आ जाएगा। ये सब आप लोग खुद से रिलेट कर लेंगे, मैप में शो कर लेंगे। चलिए आगे अब हम लोगों को क्या पढ़ने के लिए है, इंडस प्लेन, ठीक है। इंडस प्लेन हम लोगों ने पढ़ा था। मैप बन, मैप ज़रूरी है बनाना, चलिए बना देता हूँ। अभी हमें बस इस एरिया को पढ़ना है, इंडस प्लेन वाले एरिया को। तो इंडस प्लेन कैसे है, इंडस यहाँ से ऐसे निकलती है, ऐसे करके ऐसे करके, तो ये जो रीजन होगा ये सब इंडस प्लेन होगा, ठीक है। इंडस प्लेन जैसे ही आ गया आप लोगों को समझ लेना है कि कौन सा एरिया इंडस प्लेन है, ओके। तो अब यहाँ पे हम लोग इंडस प्लेन को देख रहे हैं। तो इंडस प्लेन का एरिया में हम लोग पंजाब आता है। हम लोग क्या-क्या दो चीज़ ध्यान में रखिएगा, जब भी इंडस प्लेन आएगा तो दो जगह आएगा, एक पंजाब, जो पंजाब कुछ इंडिया में भी है और कुछ पाकिस्तान में है, और दूसरा सिंध, ठीक, और सिंध, ये दो एरिया इंडस प्लेन में आता है। तो हमेशा याद रखेंगे कि वो दो एरिया जो इंडस प्लेन में आता है वो है पंजाब और सिंध। मैं आपको मैप पे शो कर देता हूँ हर एक चीज़, ओके। तो सबसे पहले मैं बना लेता हूँ एक रिवर, यहाँ पे बना लेता हूँ, जैसे ये इंडस रिवर हो गया, ठीक है, जे इंडस के बाद आ जाएगा आपको झेलम, ठीक है, चेनाब आ जाएगा, आ, रावी आ जाएगा, ठीक, ब्यास आ जाएगा, सतलज आ जाएगा, ठीक। ये सारा एरिया मिल करके क्या बनाता है, इंडस रिवर बनाता है। अब ये वाला एरिया है सिंध, यहाँ जो जब भी आ जाएगा कौन सा एरिया, तो लोअर इंडस रीजन जो है, वैली जो है, यहाँ सिंध आएगा। तो ये सिंध अभी कहाँ है, पाकिस्तान में है, ठीक। और ये एरिया आ जाएगा पंजाब का। पंजाब मतलब पांच नदियों वाला जगह, जहाँ से पांच नदी गुजरती है उसको पंजाब कहते हैं। तो इंडस, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, ब्यास, ये सब कहाँ से गुजरती है, पंजाब वाले रीजन से गुजरती है, तो इसको हम लोग पंजाब बोलते हैं, ठीक। तो आप लोग समझ गए होंगे, ये हो गया पंजाब रीजन, ये हो गया पंजाब रीजन और ये हो गया सिंध रीजन। तो जब भी हिस्ट्री में सिंध की बात आएगी, बहुत आएगी, तो इस एरिया को आप लोग याद रखिएगा। जब भी पंजाब की बात आएगी तो इस एरिया को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इतना बस, बस इतना ही जानना है, इसमें ज़्यादा जानना है नहीं। तो यहाँ पे कौन सा, अगर देखिए, क्योंकि ये काफ़ी फर्टाइल एरिया है तो यहाँ पे राइस होगा, वीट वीट होगा, राइस होगा। हड़प्पा सभ्यता यहीं ज, इसी जगह पनपा, कहाँ तो पन, इंडस वैली एरिया में, मतलब पंजाब और सिंध में ही हड़प्पा पनपा, ठीक है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा का मोस्ट इंपॉर्टेंट जगह है, ठीक है, इतना याद रखना है। अब हम लोग चलते हैं कहाँ, गंगा प्लेन में। गंगा, गंगा को भी तीन भागों में बांटा गया है, एक अपर गंगा प्लेन, दूसरा मिडिल गंगा, तीसरा लोअर गंगा। वो कैसे कैसे बांटा गया है हम लोग देखते हैं। जैसे ये अगर एक मैप फिर से ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है, तो हम लोग जानते हैं कि ऐसे इस तरह से गंगा रिवर बहती है। तो ये हो जाएगा आपको कौन सा, अपर गंगा रीजन आ जाएगा, अपर और मिडिल गंगा, अपर गंगा रीजन आ जाएगा। ये वाला एरिया आपको मिडिल गंगा रीजन आ जाएगा और ये वाला आपको लो, ये वाला आपको, आ, ये आपको लोअर गंगा रीजन आ जाएगा। चलिए, इतना आप लोगों ने समझ लिया कि ये अपर है, ये मिडिल है और ये लोअर है। अब आप लोग आराम से यहाँ का टोपोग्राफी और कौन सा एरिया इस जगह में आप लोग जान लेंगे। तो यहाँ क्या क्या है, तो ये सबसे पहले तो ये एरिया ऑफ कॉन्फ्लिक्ट इतिहास में हमेशा रहा, क्योंकि बहुत ही फर्टाइल एरिया है, ट्रांसपोर्टेशन का साधन बहुत अच्छा है यहाँ, तो ये काफ़ी फर्टाइल एरिया रहा है। इतना आप लोग यहाँ पे, ये खुद ही गैस कर सकते हैं। चलिए, उसके बाद पेंटेड ग्रे वेयर, एक आप लोग आगे जब पढ़ेंगे तो पी जी डब्ल्यू करके एक पॉटरी आता था, हम्म, जो कि ग्रे कलर से पेंट हुआ करता था, हम्म, धूसर बांध ऐसे ही कुछ कहते हैं उसको हिंदी में। तो पेंटेड ग्रे वेयर, ये पेंटिंग गंगा वाले रीजन में पनपा, अपर गंगा रीजन में खास करके। ठीक, उसके बाद आते हैं हम लोग कहाँ पे, middle Ganga, middle Ganga plain में। मिडिल गंगा प्लेन में कौन सा रीजन आ जाता है, तो इलाहाबाद प्रयागराज का जो एरिया है वो मिडिल गंगा रीजन में आ जाता है। इलाहाबाद प्रयागराज आप लोग जान रहे होंगे, अब इलाहाबाद का नाम बदल के प्रयागराज कर दिया गया है, तो वही ये एरिया है। तो ये इस एरिया में क्या है, इलाहाबाद है, इस एरिया में इलाहाबाद है। और यहाँ पे गंगा और यमुना क्योंकि मिलती है इसलिए इसे हम लोग क्या बोलते हैं, ये middle, middle, middle area region है और ये ईस्टर्न यूपी में है। चलिए, इतना हम लोग समझ गए। मौर्य एम्पेरियल एक्सपेंशन इसी एरिया में हुआ था, गुप्ता पीरियड, गुप्ता रूलर इसी एरिया में आया था मिडिल गंगा रीजन में। इतना ही आप लोगों को जानना है। मनी इकोनॉमी काफ़ी डेवलप किया यहाँ पे, बस इतना ही जानना था इसमें, बाकी डिटेल से नेक्स्ट आगे चैप्टर में होगा। आगे अब हम लोग देख लेते हैं किसको, The upper and middle Ganga plain are geographically defined by Himalaya on the north and central Indian hills on the south. इतना तो अब आप लोग समझ गए हो कि अपर और मिडिल गंगा प्लेन कौन सा होगा। ये अपर, अपर गंगा प्लेन और मिडिल गंगा प्लेन, इसके ऊपर में हिमालय है और नीचे में सेंट्रल इंडिया है। तो बस वही यहाँ पे कह रहा है और कुछ नहीं कह रहा। चलिए, यहाँ पे क्योंकि नदी का एरिया है तो यहाँ का पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होगा। ठीक, अभी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन इसी नॉर्दर्न प्लेन में रह रहा है, तो ये भी हो गया। अब हम लोग चलते हैं ईस्टर्न, वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया पे, इसको हम लोग जान लेते हैं। अब ईस्टर्न, वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया हमने कई बार आप लोगों को बताया, फिर भी एक मैप अगर मैं बना दूँ क्योंकि ये लास्ट है, इसके बाद तो है नहीं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसलिए इसमें टाइम लग रहा है, आप लोग घबराएं नहीं। ये देखिए, ये इंडिया है हमारा, ठीक है, तो ये जो एरिया होगा, ठीक, ये जो एरिया होगा, ये हो जाएगा आपको ईस्टर्न, ईस्टर्न इंडिया होगा आपको कौन सा, ये, ये हो जाएगा ईस्टर्न इंडिया, ये हो जाएगा आपको वेस्टर्न इंडिया, ठीक, और ये बीच का जो एरिया हो जाएगा वो हो जाएगा सेंट्रल इंडिया। बस इतना ही ध्यान में रखना है, इस, इस जगह की बातें हो रही है। यहाँ क्या-क्या बातें हो रही है हम लोग देख लेते हैं। Central India is the entirely different region and does not have any central focal point. ठीक है, चलिए मालवा एरिया इसी रीजन में, ये यहाँ पे मालवा प्लेट्यू पड़ता है। मैं जहाँ पॉइंट बना रहा हूँ आप लोग ध्यान से देखेंगे। और फर्टिलिटी ऑफ सॉइल इस एरिया में बहुत है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे रिवर बहुत ज़्यादा है। कहाँ हम लोग अभी सेंट्रल इंडिया की बात कर रहे हैं, हम लोग अभी किसकी बात कर रहे हैं? सेंट्रल इंडिया की बात कर रहे हैं, कर रहे हैं। चलिए, यहाँ पे क्योंकि ढेर सारे रिवर है तो यहाँ पे क्रॉप बहुत अच्छा होगा, ठीक है, सॉइल फर्टाइल होगा तो क्रॉप अच्छा होगा। Central India constitute the present day of Madhya Pradesh. यहाँ पे कौन सा स्टेट है? तो यहाँ पे मध्य प्रदेश का मध्य प्रदेश है, ठीक है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, ये सब एरिया यहाँ पे पड़ता है। उड़ीसा तो नहीं लेंगे, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश ये दो एरिया जो है सेंट्रल इंडिया का मेन पार्ट है। इतना आप लोगों को ध्यान में रखना है। बाकी साउथ बिहार ये एरिया क्योंकि बिहार का है, ये एरिया बिहार का है तो साउथ वाला एरिया भी इसमें आ जाता है। ये एरिया उड़ीसा का है तो वेस्ट वाला एरिया भी उड़ीसा का यहाँ पे आ जाता है। तो ये सब एरिया यहाँ पे आ जाएगा। और एक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, ये जो पूरा एरिया मैं शैडो कर रहा हूँ, इस एरिया में ट्रैवल कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे हिली रीजन है, और जहाँ हिली रीजन होगा, जहाँ पे आइसोलेशन वाला जगह होगा, वहाँ पे ट्राइब आकर के बसना शुरू कर देंगे, क्योंकि वो आम जनजीवन से दूर रहना पसंद करते हैं। उसके बाद गुजरात वाला एरिया चलते हैं, वेस्टर्न फ्रिंज अगर हम देख लें तो ये एरिया वेस्टर्न फ्रिंज का गुजरात वाला एरिया है, ठीक। यहाँ पे कच्छ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बारिश मानसून टाइम में बहुत फर्टाइल हो जाता है और ये कोस्टल एरिया में पड़ता है, तो यहाँ का एक्सपोर्ट इंपोर्ट यहाँ बहुत ज़्यादा होता है। चलिए, काठियावाड़ रीजन यहाँ का मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जोन ऑफ आइसोलेशन है क्योंकि ये काफ़ी दूर पड़ जाता है जनजीवन वाले एरिया से। उड़ीसा का बात हमने हम लोगों ने किया, ये, ये जैसे हम लोगों ने कहा ये उड़ीसा वाला एरिया है, ये, ये उड़ीसा वाला एरिया है, तो यहाँ भी कोस्ट है, तो ये भी कोस्टल रीजन से जुड़ा हुआ एरिया है। ये सब एक बस एक पॉइंट है जिसे आप लोगों को जानना है, क्योंकि जब भी आप हिस्ट्री पढ़ेंगे बस यही, यही सारी चीज़ों को आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है। अब हम लोग पेनिनसुला इंडिया में चलते हैं। पेनिनसुला इंडिया हम लोगों ने कई बार देखा है, उसे ड्रॉ करने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। ये पेनिनसुला इंडिया है।
ठीक है, ये एरिया जो भी आ जाएगा ये पेनिनसुला वाला एरिया है। यहाँ पे आप लोग पेनिनसुला इंडिया में यहाँ पे दक्कन आ जाएगा, यहाँ पे आपको पेनिनसुलर रीजन और ये एक्सट्रीम साउथ वाला एरिया आ जाएगा। तीन एरिया इसमें भी बढ़ जाता है। तो Deccan plateau and the surrounding coastal plain, ये दक्कन प्लेट्यू है। जैसा हम लोगों ने पहले देखा, यहाँ पे महाराष्ट्र आता है, आंध्रा आता है, तेलंगाना, कर्नाटका, ये सब इस रीजन में आता है। यहाँ पे ज़्यादातर क्योंकि घास वास घास फूस ज़्यादा है तो यहाँ पे पास्चरलिज्म मतलब चारागाह का जगह ये बहुत ज़्यादा है। एग्रीकल्चर भी होती है, वेट यहाँ का ब्लैक सॉइल आता है जिस वजह से कॉटन बहुत ज़्यादा होता है। चलिए एक्सट्रीम साउथ चलें तो यहाँ पे तमिलनाडु है। हम्म, एक्सट्रीम साउथ चलें तो यहाँ पे तमिलनाडु वाला एरिया आ जाता है। आ, और यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, तो जब मानसून गुजरती है तो यहाँ अच्छी खासी बारिश करके जाती है, इस वजह से यहाँ का भी क्रॉप बहुत अच्छा होता है। क्योंकि बारिश यहाँ, ये सब बारिश वाला एरिया है, आ, आ, क्या कहें उसको, रेन प्रोन एरिया है, तो यहाँ पे टैंक इरिगेशन ज़्यादा होता है। टैंक बना के रखा जाता है, जब भी बारिश होती है टैंक फुल होता है और फिर उससे इरिगेशन किया जाता है। जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो कुछ इंपॉर्टेंट आपको टर्म आएगा, पल्लव, चोल, ये सब इसी एरिया में आकर के बसे थे। ठीक, आ, कुछ एरिया आपको अब केरल का देख लेना चाहिए। ये एरिया केरल का है, ये एरिया अच्छे से मैं बना देता हूँ, ड्रॉ कर देता हूँ। ये जो एरिया देख रहे हैं ये केरल का एरिया है। केरल के एरिया में क्या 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 इंपॉर्टेंट है आप लोग जाने होंगे, पीपर, काली मिर्च सबकी, काली मिर्च की बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिमांड है, केरल से मिलती है। ये भी एक आइसोलेटेड लैंड है क्योंकि पहाड़ कुछ इस तरीके से इसको घेरे हुए हैं। चलिए उसके बाद क्या जाता है, ओपन टू सी, सी से ये ओपन है, पहाड़ से घिरा हुआ है, इधर पहाड़ आ जाएगा, इधर केरल आ जाएगा और ये सी से घिरा हुआ। अन्नामलाई सब आप लोग ना, नाम जान रहे होंगे। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। इसमें हम लोगों ने क्या-क्या देखा, तो हम लोगों ने पूरा इंडिया का नॉर्थ, साउदर्न, नॉर्दर्न हिमालय देखा। फिर हिमालय का हमने तीन टुकड़े किए, eastern Himalaya, central Himalaya, western Himalaya. फिर हम नॉर्दर्न प्लेन पे आए। नॉर्दर्न प्लेन में हम लोगों ने इंडस रिवर को देखा और गंगा रिवर को देखा। ब्रह्मपुत्रा इसलिए नहीं देखा क्योंकि ब्रह्मपुत्रा रीजन में उस वक्त समाज नहीं दिख रहा था, ठीक, वो सब चाइनीज़ हिस्ट्री जब हम पढ़ेंगे तो वहाँ से वो जुड़ा हुआ था। तो फिर इधर हम लोगों ने इंडस रिवर देखा, इंडस में पंजाब और सिंध हम लोगों ने देखा। गंगा में हम लोगों ने वेस्टर्न गंगा, सेंट्रल गंगा और ईस्टर्न गंगा में कौन-कौन सा रीजन है उसे देखा। फिर हम लोग नीचे आए सेंट्रल इंडिया में, वहाँ हम लोगों ने दक्कन देखा, छोटा नागपुर प्लेट्यू देखा, मालवा प्लेट्यू देखा। फिर नीचे आते हैं हम लोग तो फिर तमिलनाडु को हम लोगों ने देखा, पेनिनसुला इंडिया में, और केरल को देखा। बस ये सारे एरिया को देखने में आज हम लोगों को इतने समय गए हैं। अगर आप लोग इसे अच्छे से पढ़ें, एक बार नहीं तो दो बार पढ़ें, अगर आप लोग इस टॉपिक को अच्छे से समझ जाते हैं तो फिर आगे हिस्ट्री काफ़ी आसान है। नेक्स्ट अब हम लोग लेकर लेकर के आएंगे sources of Indian Indian history. जितना ये इंपॉर्टेंट था उतना ही वो भी इम्पोर्टेंट है, तो इसे आप लोग अच्छे से पढ़िए। फिर बहुत जल्द ही दूसरी पार्ट भी आ जाएगी इस चैप्टर का, जो कि सोर्सेज से रिलेटेड होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।